आप सभी का स्वागत है Ravizone Farming Leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम बात करेंगे सोनालिका डी आई पचपन सिकंदर के बारे में। तो आप देख सकते हैं मेरे बराबर में सिकंदर खड़ा है अपना सीना ताने हुए, और जानेंगे इसके बारे में एक हमारे जो किसान भाई इसे यूज कर रहे हैं और चला रहे हैं। तो चलिए जानते हैं उनसे। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे सोनालिका के सिकंदर डी आई पचपन के बारे में। आज मैं उसकी कुछ खूबियां आपको बताता हूं। किसान साथियों, अगर हम बात करें सिकंदर डी आई पचपन की ताकत की, तो इसके अंदर चार हज़ार सतासी सीसी का इंजन दिया हुआ है जो कि बहुत ताकतवर है। इस ट्रैक्टर में चार सिलेंडर दिए हुए हैं जिससे कि इसकी ताकत और बढ़ जाती है और ये अपनी बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दिखाता है। साथियों, ये पचपन एचपी के ट्रैक्टरों की श्रेणी में आता है। इसका अपना जो काम है वो बखूबी देखने लायक है कि आप देखेंगे और इससे जो है संतुष्ट होंगे और समझेंगे कि इतने कम खर्चे में और इतना अच्छा काम कर रहा है। अगर हम इसके स्टीयरिंग की बात करें तो इसका स्टीयरिंग जैसे गाड़ियों के अंदर स्टीयरिंग आते हैं, पावर स्टीयरिंग, वो स्टीयरिंग है। ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा काटने में दिक्कत आ रही है, अगर आप उंगली से भी घुमाएंगे तो वो घूमेगा और बहुत ही अच्छी कटाई होती है उससे। भाइयों, अगर हम इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात करें तो ये 2000 किलो तक वेट उठा सकता है। इसी कारण आप इससे भारी से भारी यंत्र या रूटर वेटर जो भी चीज़ आप इससे उठाना चाहें या आप ट्रॉली उठाना चाहें वो उठ सकती है, सब कुछ ये उठा लेगा। दूसरी खासियत ये है कि इसमें आगे वजन काफ़ी है, कभी ये ट्रैक्टर आगे से उठता नहीं है, चाहे आप इससे कितना भी जोर लगवा लें। साथियों, इसके जो अगले टायर हैं वो सात पॉइंट पाँच सोलह के टायर हैं। अगर हम बात करें इसके पिछले टायर की तो सोलह पॉइंट नौ अट्ठाईस के पिछले टायर हैं। अगर हम इसे चढ़ाई पर चढ़ाते हैं तो ये वहाँ स्लिप नहीं मारता। साथियों, अगर हम बात करें इसके पेंट की तो इसका पेंट जो है वो मेटेलिक पेंट है। ये नहीं है कि पपड़ी बन के उतर जाएगा या एकदम से फटने लगेगा, ये घिस घिस कर जो है इसका रंग उतरने वाला है। क्वालिटी जो है रंग की बहुत ही बेहतरीन दी है कंपनी ने। सोनालिका डी आई पचपन में जो आगे की तरफ बम्पर दिया गया है वो प्रो प्लस बम्पर है, जो देखने में बहुत ही सुंदर और इसके लुक को और ज़्यादा बढ़ाता है। वैसे तो साथियों, किसान का काम जो है आराम का काम नहीं है, फिर भी जब हम लगातार काम करते हैं तो थकावट आती है।
उसकी बात को देखते हुए हमारी सोनालिका कंपनी ने इसमें जो सीट दी है वो बिल्कुल गाड़ियों की तरह से दी है कि अगर हम उसे जहाँ भी एडजस्ट करना चाहें तो वहाँ एडजस्ट करते हैं। उसका ये फ़ायदा है कि जब हम खेत में काम करते हैं, ड्राइवर इसे चलाता है तो उसे थकावट नहीं आती और दिक्कत नहीं आती, क्योंकि वो एडजस्टेबल है। ये फ्यूल कंजप्शन भी इसकी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही कम फ्यूल में हमारा ये काम करता है और इसकी सर्विस में भी पैसे बहुत कम लगते हैं, इसलिए ये हर तरह से हमारे किसान के लिए कंफर्टेबल है। भाई जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone Farming Leader में। सामने से जो मेरे किसान भाई हमें और आपको देख रहे हैं कैमरे की नज़र से, उन्हें एक बार अपना जो है एक परिचय दें।
मेरा नाम श्यामवीर सिंह है, गांव रसूलपुर है हमारा, जिला हापुड़ में के रहने वाले हैं हम।
जी। तो भाई जी आप आजकल कौन सा ट्रैक्टर इस्तेमाल कर रहे हैं और वो कैसा लग रहा है आपको, उसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
ये सोनालिका का डी आई पचपन हमने लिया है जी, और बहुत ही अच्छा, हम संतुष्ट हैं इस ट्रैक्टर से जो है।
जी। कितना टाइम हो गया इसे आपको लिए हुए?
इसे ये हमने अक्टूबर 2020 में लिया था।
तो श्यामवीर भैया जी, आप इस सोनालिका डी आई पचपन से कौन कौन से कृषि यंत्र चला रहे हैं?
हम इसे जी रोटावेटर चलाते हैं आठ फुट का, और ये आपका थ्रेसर भी चलाते हैं, हैरो भी चलाते हैं, टिलर भी चलाते हैं, और ट्रॉली भी चलाते हैं, गन, गन्ना डालते हैं मिल में जो है।
जी। अच्छा, मील पे गन्ना जब ले जाते हो तो ट्रॉली से, तो ट्रॉली पे इसकी कैसी परफॉर्मेंस है?
हाँ जी हाँ जी, ट्रॉली से जो है। बहुत बहुत ही ज़बरदस्त है जी ये, और और ट्रैक्टरों को भी फंसों को भी निकाल देता है जो है। इसकी इतना किसी का अटक जाए तो इसे ही बुलाते हैं जो है सब।
अच्छा, बाई चांस किसी का अटक जाए तो?
ये बहुत बहुत ज़बरदस्त खेच है जी इसकी जो है।
हाँ, नहीं वो निकाल लो, वो निकालेगा। तो भाई जी अगर हम इसके फ्यूल की खपत या इसके माइलेज की बात करें तो वो क्या है, और ताकत की बात करें तो इसकी ताकत कैसी है?
देखो जी, ये जो है बीघे में लगभग एक लीटर के करीब डीजल खा जाता है, लेकिन इसका काम इतना ज़बरदस्त है।
अच्छा अच्छा। तो भाई जी आप इससे पहले कौन सा ट्रैक्टर चला रहे थे और उसमें और इसमें आपको कौन सा खूबियां दिखाई दी?
देखो जी, इससे पहले हमारे पास न्यू हॉलैंड छत्तीस तीस था, टर्बो सुपर ट्रैक्टर, वो भी बढ़िया, हम किसी की बुराई करना नहीं चाहते, लेकिन इसमें और उसमें बहुत अंतर है।
अच्छा जी।
वो जो है एक तो इसमें ये L E D, L E D लाइटें दी हैं, दूसरे वो आरपीएम तोड़ जाता था, ये आरपीएम नहीं तोड़ता जो है।
अच्छा,
जितना भी हम एक एक बार जहाँ हाइड्रोलिक सेट कर ली, कहीं भी घुमाते रहो इसे जो है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है बिल्कुल भी जो है।
हाँ, मतलब जानदार ट्रैक्टर है।
जानदार ट्रैक्टर है जी, बिल्कुल देखने की ज़रूरत नहीं है पीछे को जो है, अपना इंस्ट्रूमेंट जो भी हमने लगा रखा है उसे घेर दो और ये बढ़िया तरीके से हमारा काम करता है
तो भाई जी जैसे सोनालिका ये सीरीज लेके आई है, इसके बारे में आप जो मेरे किसान भाई हैं जिन्हें ट्रैक्टर खरीदना है या कुछ चेंज करना है, उनसे क्या कहना चाहेंगे?
जी। मेरा उनसे यही कहना है जी कि मैंने, मुझे इस ट्रैक्टर को लगभग आठ महीने हो गए और मैं इससे बहुत संतुष्ट हूँ।
जी।
मेरा सबसे यही कहना है, मैं कोई किसी कंपनी के प्रचार का या उसका नहीं कर रहा, लेकिन ये बहुत अच्छा ट्रैक्टर है, तेल भी बचाता है, काम अच्छा करता है। इसे लेकर कोई सब संतुष्टि होंगे, कोई ये नहीं है अभी ये कोई बनावटी बात कर रहे हैं हम जो है।
Sonalika Sikander D I पचपन की ये वीडियो आपने देखी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone Farming Leader से।